धर्मराज की कहानी। दो सेठानियाँ थी, एक के घर में धन बहुत था पर वह बहुत ज़्यादा कंजूस थी। दूसरे के पास धन कम था पर मन से बहुत ही वो सुंदर थी। रोज़ सवेरे उठती, गंगा स्नान करती, तुलसी माता बड़े पीपल को सींचने के बाद भगवान के मंदिर में जाकर पूजन करती। धर्मराज सूरज भगवान की कहानी सुनाती, भगवान के भोग लगाकर अतिथि को खिलाती, गाय कुत्ता के लिए ग्रास घास निकालती। दूसरी सेठानी इस धर्मात्मा को देखकर हंसती और कहती, पता नहीं दिन भर क्या उल्टा सीधा करती रहती है। थोड़े समय बाद दोनों सेठानियों को भगवान का बुलावा आया। धर्मात्मा सेठानी के तो यमराज ने विमान भेजा और दूसरे को दूत मारते ही ले गए। रास्ते में सेठानी बोली, मेरे को भूख लगी है। तो दूत बोले, किसी को कुछ दिया होगा तो मिलेगा। फिर बोली, प्यास लगी है। दूत बोले, किसी को पानी पिलाया होगा तो ज़रूर मिलेगा। रास्ते में उसे कांटा चुभने लगे, गर्मी पड़ने लगी, पर दांत तो दूत तो उसे घसीटते ही लेते गए। अब सेठानी बहुत पछताने लगी कि सब कुछ होते हुए भी दान धर्म नहीं किया, सो इतने कष्ट भोगने पड़ रहे हैं। इतने में यमराज के दरबार का दरवाज़ा खुला। धर्मात्मा बुढ़िया को भगवान के पास सिंहासन मिला और वह उस पर बैठी थी। दूसरी तरफ धन संपदा प्राप्त सेठानी को तापते कुंड में डाल दिया गया, यानी आग जैसे लाल। अब सेठानी यमराज से बोली, मुझे सवा पहर का जीवन दान दे ओ, मैं वापस आकर दंड भोग लूँगी। महाराज बोले, ठीक है। सेठानी के शरीर में वापस प्राण डाल दिए। संसार में आते ही पंडितों को बुलाकर सेठानी ने धर्मराज की कथा सुनी, सब तरह से दान धर्म किया। इतने में समय पूरा हो गया। इसके बाद विमान आया। सवा पहर के दान धर्म से सेठानी को स्वर्ग मिला। धर्मराज जी ने सेठानी पर कृपा करी, वैसे सब पर कृपा करेंगे। इसीलिए पुराणों में और ग्रंथों में साफ साफ शब्दों में कहा गया है कि आप जैसा करेंगे वैसा फल पाएंगे। कर्म करना आपके अधीन है, फल उसका समय के अधीन है। देहात की कहावतें हैं, बोकर पेड़ बबूल का आम कहाँ से खाओगे।
और इसी से आप लगा सकते हैं, अगर आपने दूसरों के लिए कांटे बोए हैं तो आपको लौट कर कांटे ही मिलेंगे। अगर आपने आम लगाया है तो आम मिलेंगे। आपने उपकार, परोपकार, दान धर्म, दूसरों की मदद की है तो आपको वही प्राप्त वापस होकर यानी लौट कर मिलेगा। लेकिन अगर आपने किसी को बर्बाद करने, किसी को नष्ट करने, ध्वस्त करने, किसी को ठगने, लूटने, धन हड़पने और उससे तंग कर यातना देने का काम किया है तो लौट कर आपको कितने भी बड़े राजा क्यों ना हो, आपको वही वापस मिलेगा। यही तो सब कर्मों का फल है। इसीलिए कहते हैं सत्कर्म करते हुए अच्छे मार्ग पर चलो। कानून ही नहीं, हमें स्वयं अनुशासित होकर चलना चाहिए। ऊपर वाला सब देख रहा है। इस कहानी की शिक्षा को शिक्षा को ग्रहण करते हुए जीवन को नई दिशा में ले चलने की ज़रूरत है। हमारे यहाँ कहा भी गया है, जब जागो तब सवेरा। अब तक जो गलत हुआ है उसको छोड़ दो, अब से आप जाग जाइए, आपके लिए सवेरा हुआ है। जिस तरीके से ढाई पहर में सेठानी ने अपने पुण्य से यश की प्राप्ति की, वैसे आप अपने बचे समय में सब कुछ पा सकते हैं।